नमस्कार दोस्तों, आप सभी को एक नए वीडियो में स्वागत है। इस वीडियो में आपको class 10th ka math का exercise 14.1 के क्वेश्चन नंबर 7 के हल करके बताऊंगा। इससे पिछला क्वेश्चन नहीं देखे हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में या एंड स्क्रीन में आपको लास्ट में मिल जाएगा, आप जाकर देख सकते हैं। समझ गए? तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो पसंद आएगा वीडियो के लाइक और नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, साथ में अपने दोस्त के पास शेयर भी जरूर करें। तो देखिए क्वेश्चन है, वायु में सल्फर डाइऑक्साइड की सांद्रता भाग प्रति मिलियन में को ज्ञात करने के लिए एक नगर के 30 मोहल्ले से आंकड़े एकत्रित किए गए, जिन्हें नीचे प्रस्तुत किया गया है। एस ओ टू की सांद्रता बारंबारता ये दिया हुआ है। समझ गए? आपको क्या करना है, इसमें वायु में एस ओ टू की सांद्रता का माध्य ज्ञात कीजिए। ये सिंपल समझ जाइए, इस क्वेश्चन को क्या करना है, माध्य निकालना है। तो चलिए इस क्वेश्चन को माध्य निकालते हैं, किसी भी विधि के यूज करके निकाल सकते हैं। समझ गए? जो सांद्रता है इसको आप वर्ग अंतराल भी कह सकते हैं और यह बारंबारता है। सांद्रता जो वर्ग अंतराल है zero point zero zero minus zero point zero चार, फिर जीरो पॉइंट जीरो चार minus zero point zero eight, zero point zero eight minus zero point one two, और इसका बारंबारता है 4 9 9 2 4 2। समझ गए? तो चलिए हम आपको बताते हैं और सबसे पहले आपको एक तालिका बनाना होगा। समझ गए? तो चलिए हम तालिका बनाते हैं। तो देखिए सबसे पहले यह तालिका को आपको बना लेना है और यह प्रत्यक्ष विधि के लिए तालिका है। समझ गए? इसमें कितने बनाना होता है खाना, 1 2 3 4 बनाना होता है। और यह किस विधि के लिए है, प्रत्यक्ष विधि के लिए। काफ़ी आसान है और काफ़ी सिंपल है। समझ गए? और आपको एग्जाम में लगभग कोई विधि अगर नहीं पूछता है तो आप इसी विधि के यूज करके बना सकते हैं। तो देखिए यहाँ एस ए टू की सांद्रता ये है, जिसको आप वर्ग अंतराल कह सकते हैं, बारंबारता जिसको एफ आई और वर्ग चिन्ह जिसको एक्स आई। यहाँ है बारंबारता गुने वर्ग चिन्ह यानी एफ आई गुने एक्स आई है। समझ गए? तो सबसे पहले हमें वर्ग चिन्ह पता करना है। वर्ग चिन्ह कैसे पता करते हैं, इस दोनों को जोड़ देते हैं। समझ गए? इस दोनों को जोड़कर आधा कर देते हैं। तो जीरो पॉइंट जीरो जीरो में जीरो पॉइंट जीरो फोर जोड़ेंगे तो जीरो पॉइंट जीरो फोर आएगा। तो इसको आधा करेंगे तो हो जाएगा जीरो पॉइंट जीरो दो, आधा के मतलब 2 से भाग देना। समझ गए? अब देखिए जीरो पॉइंट जीरो चार है, फिर जीरो पॉइंट जीरो आठ है, जोड़ेंगे तो जीरो पॉइंट वन टू आएगा। तो जीरो पॉइंट वन टू में भाग देंगे 2 से तो इसका आधा हो जाएगा जीरो पॉइंट जीरो सिक्स। तो अब इसी तरीके से दोनों को जोड़ जोड़ कर क्या कर सकते हैं, आधा कर सकते हैं। एक और सिंपल तरीका है, चलिए हम आपको बताते हैं। देखिए यह है जीरो पॉइंट जीरो जीरो से जीरो पॉइंट जीरो फोर, फिर जीरो पॉइंट जीरो फोर से जीरो पॉइंट जीरो एट। जब फर्स्ट के उच्च सीमा सेकेंड के निम्न सीमा हो, फिर अगला के उच्च सीमा, फिर थर्ड के निम्न सीमा हो, तो अगर इस तरीके से रहे ना तो इसे हम अपवर्जी वर्ग अंतराल कहते हैं। कौन वर्ग अंतराल कहते हैं? अपवर्जी। और जब अपवर्जी रहे ना तो सबसे पहले आपको डिफरेंस देख लेना है। तो देखिए सभी में डिफरेंस है जीरो पॉइंट जीरो फोर का, क्योंकि जीरो पॉइंट जीरो फोर इसमें बढ़ाए हैं, फिर जीरो पॉइंट जीरो फोर में फिर जीरो पॉइंट जीरो फोर जोड़े हैं तो जीरो पॉइंट जीरो एट हुआ है, समझ गए, यानी जीरो पॉइंट जीरो फोर का अंतर है। तो वह जो अंतर है ना उसको आप इसमें ऐड कर दीजिएगा, बिल्कुल आ जाएगा। सिर्फ आपको फर्स्ट के जोड़कर उच्च सीमा और निम्न सीमा के आधा करना है। उसके बाद क्या करना है कि जितना का अंतर है उसको प्लस कर दीजिए। जैसे यहाँ कितना के जीरो पॉइंट जीरो फोर का अंतर है, तो जीरो पॉइंट जीरो दो में अगर जीरो पॉइंट जीरो चार जोड़ते हैं तो जीरो पॉइंट जीरो छः होगा। फिर इसमें चार जोड़ते हैं तो कितना होगा, जीरो पॉइंट दस हो जाए, एक जीरो यानी दस हो जाएगा, समझ गए। फिर इसमें जोड़ेंगे तो जीरो पॉइंट कितना हो जाएगा, वन फोर, समझ गए। फिर जोड़ेंगे तो जीरो पॉइंट वन एट, फिर जोड़ेंगे तो जीरो पॉइंट टू टू हो जाएगा, समझ गए। कितना प्लस किए हैं आपको ध्यान में रखना है जीरो पॉइंट जीरो फोर। कैसे हम पता करेंगे कितना के डिफरेंस है, अगर आपको ऐसे नहीं पता चलता है देखकर तो चलिए हम आपको बता देते हैं। जैसे मान लीजिए ये सभी देख लीजिएगा समान है, तो फर्स्ट है जीरो पॉइंट जीरो फोर और माइनस है जीरो पॉइंट जीरो एट। तो मान लीजिए उच्च सीमा से निम्न सीमा घटाइए, जीरो पॉइंट जीरो एट और जीरो पॉइंट जीरो फोर घटाएंगे, एट, एट में से फोर गया फोर, जीरो पॉइंट जीरो। आप सबके घटा के देखिएगा आपको आ जाएगा जीरो पॉइंट जीरो फोर, यानी इतना का अंतर है। तो हम इतना प्लस कर देंगे, फर्स्ट में सिर्फ जोड़ के उच्च सीमा निम्न सीमा के आधा करके उसके बाद प्लस कर देंगे। तो दो में चार जोड़े हैं तो छः, छः में चार जोड़े हैं दस, दशमलव में दस में चार जोड़े हैं चौदह, चौदह में चार जोड़े हैं अठारह, अठारह में चार जोड़े हैं बाईस। ये सब क्या चीज़ में था, दशमलव में था, समझ गए, यानी जीरो पॉइंट जीरो फोर का अंतर था, समझ गए। अब है एफ आई गुने एक्स आई कर दीजिए, समझ गए। एफ आई गुने एफ आई, एफ आई गुने एक्स आई, यानी चार में जीरो पॉइंट जीरो दो से गुना कीजिएगा तो कितना आएगा, जीरो पॉइंट एट आएगा, जीरो पॉइंट जीरो एट आएगा, समझ गए। उसके बाद नौ में जीरो पॉइंट जीरो सिक्स से गुना करेंगे नौ छक चौवन या जीरो पॉइंट फाइव फोर आएगा। अब गुना आता होगा तो बिल्कुल आप आसानी से समझ जाइएगा, समझ गए। गुना कर लिए नौ में जीरो पॉइंट जीरो सिक्स से तो कितना आएगा, जीरो पॉइंट फाइव जीरो आएगा। फिर नौ में जीरो पॉइंट दस से गुना कीजिएगा तो नौ दाही नब्बे यानी जीरो पॉइंट नौ जीरो, आप चाहे तो नौ भी लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, समझ गए। फिर दो में जीरो पॉइंट वन फोर से करेंगे तो चौदह दूना अट्ठाईस यानी जीरो पॉइंट टू एट आएगा, समझ गए। फिर फोर में जीरो पॉइंट वन एट से करेंगे तो अठारह चौ बहत्तर यानी जीरो पॉइंट सात दो हो जाएगा, समझ गए।
फिर दो में जीरो पॉइंट दो, दो से करेंगे तो बाईस दूना चौवालीस, यानी जीरो पॉइंट फोर फोर हो जाएगा। तो सबसे पहले तो आपको इस तरीके से क्या कर लेना है, गुना करना है, बारंबारता और वर्ग चिन्ह के गुना कर लेना है, समझ गए, और उसको सामने सामने लिख देना है। अब देखिए एफ आई एक्स आई को जोड़ना है, उसके बाद बारंबारता को जोड़ना है और नीचे एक बॉक्स बनाकर लिख देना है, समझ गए। तो चलिए सबसे पहले नीचे एक बॉक्स बना लेते हैं। तो अब देखिए नीचे एक बॉक्स है, अब इसमें क्या कीजिए, एफ आई और एक्स आई को जोड़कर लिख दीजिए और जो आएगा लिखिएगा उसको सिग्मा एफ आई एक्स, क्योंकि आपको पता है कि क्योंकि प्रत्यक्ष विधि से माध्य का सूत्र होता है sigma F I X I बटे सिग्मा एफ आई, समझ गए। तो इसमें आपको क्या लिखना है, sigma I sigma F I X, sigma इसको सिग्मा बोलते हैं, एफ आई एक्स आई, समझ गए। अब जोड़ के लिखिए कि कितना है, तो जोड़ते हैं, समझ गए। देखिए आठ है, आठ में चार जोड़ेंगे बारह, बारह में आठ जोड़ेंगे बीस, बीस में दो जोड़ेंगे बाईस, बाईस में चार जोड़ेंगे छब्बीस, समझ गए। एक बार और देख लीजिए सही है कि गलत। आप यहाँ गुणा और जोड़ बिल्कुल सही से कीजिएगा, बहुत सारे बच्चे यहीं गलती कर देते हैं और लास्ट में भाग देते हैं, सही भाग देते हैं, फिर भी उसका आंसर गलत हो जाता है। तो आपको सबसे पहले यहाँ सही से जोड़ घटाव, जोड़ और गुणा करना है। आठ चार बारह, बारह में जीरो जोड़ेंगे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, फिर आठ जोड़ेंगे तो बीस होएगा, बीस में दो जोड़ेंगे बाईस, बाईस में चार जोड़ेंगे छब्बीस, कितना आएगा, छब्बीस आएगा। छब्बीस के कितना लिखेंगे, छब्बीस के छः लिखेंगे, आपको पता है हासिल कितना हुआ दो। अब जोड़िए अगला, जीरो में पाँच जोड़ेंगे पाँच, पाँच में नौ जोड़ेंगे चौदह, चौदह में दो जोड़ेंगे सोलह, सोलह में सात जोड़ेंगे तेईस, तेईस में चार जोड़ेंगे सत्ताईस, सत्ताईस में दो जोड़ेंगे उनतीस के नौ, हासिल कितना हुआ दो। फिर एक बार देख लीजिए, जीरो में पाँच जोड़ेंगे पाँच, पाँच में नौ जोड़ेंगे चौदह, चौदह में दो जोड़ेंगे कितना होगा सोलह, सोलह में सात जोड़ेंगे तेईस, तेईस में चार जोड़ेंगे सत्ताईस, सत्ताईस में दो जोड़ेंगे उनतीस, समझ गए। तो उनतीस के नौ हासिल दो हो जाएगा। अब इधर कुछ नहीं है तो पॉइंट देंगे, उसके बाद डायरेक्ट इधर क्या लिख देंगे दो। तो इसका sigma F I X I आया दो पॉइंट नाइन सिक्स। अब इसको जोड़ दीजिए, इसको जोड़ के जो आएगा उसको लिखिएगा सिग्मा एफ आई, समझ गए। तो चार में नौ जोड़ेंगे तो तेरह आएगा, तेरह में नौ जोड़ेंगे तो कितना आएगा, तेरह नौ बाईस होगा, बाईस में दो जोड़ेंगे तो चौबीस, चौबीस में चार जोड़ेंगे अट्ठाईस, अट्ठाईस में दो जोड़ेंगे तीस, कितना आया तीस आया। एक बार और देख लीजिए, नौ चार तेरह, तेरह में नौ जोड़ेंगे कितना होगा बाईस, बाईस में दो जोड़ेंगे, दो जोड़ेंगे चौबीस, चौबीस में चार जोड़ेंगे अट्ठाईस, अट्ठाईस में दो जोड़ेंगे तीस, समझ गए। तो चलिए अब माध्य निकालते हैं। तो देखिए माध्य बराबर सूत्र होता है sigma F I X I बटे सिग्मा एफ आई। यह कौन विधि से है, प्रत्यक्ष विधि से। आप चाहे तो ऊपर लिख लीजिए प्रत्यक्ष विधि, प्रत्यक्ष विधि से, समझ गए। तो देखिए sigma F I X I कितना है, टू पॉइंट नाइन सिक्स है, और सिग्मा एफ आई कितना है, थर्टी है। अब थर्टी से क्या कीजिए, टू पॉइंट नाइन सिक्स में भाग दीजिए। जब भाग दीजिएगा ना तो आपको आएगा जीरो पॉइंट नाइन एट सिक्स, यह कभी नहीं कटेगा, सिक्स सिक्स दोहराते रहेगा, समझ गए। आपको भाग आता होगा तो बिल्कुल समझ में आता होगा, जरूर कोई दिक्कत नहीं होगा। और सिंपल भाग है, चलिए हम आपको बताइए देते हैं कि कैसे देना है। 2.96 में दीजिएगा किससे, 30 से, तो दो है तो दो में यानी जीरो मरतबे पहले देंगे, समझ गए। तो जीरो यह दशमलव है तो ये दशमलव देंगे, समझ गए। अब देखिए यहाँ दो उतर जाएगा, दो नहीं लगेगा, यहाँ जीरो रहेगा तो दो उतर जाएगा, फिर ये नौ उतारेंगे, समझ गए, नहीं लगेगा तो फिर जीरो देंगे, समझ गए। फिर अगला अंक सिक्स उतारेंगे तो नौ मरतबे दो सौ सत्तर होगा। अब छब्बीस बचा शेष, फिर एक जीरो दे देंगे तो कितना आया, दो सौ साठ आया। तो देखिए तीन अट्ठे चौबीस यानी दो सौ चालीस, कितने मरतबे, आठ मरतबे दो सौ चालीस, समझ गए। फिर बीस बचा, फिर एगो जीरो अपना मन से, दशमलव के बाद आप अपने मन से जीरो रख सकते हैं, समझ गए। तीन सत्ते इक्कीस अधिक हो जाएगा तो तीन छक अठारह, समझ गए, एक सौ अस्सी। फिर शेषफल कितना बचा, बीस बचा, यानी दोहराते जाएगा तो कितना आएगा, zero point nine eight six आएगा। तो ये सभी काम आपको रफ में करना है, समझ गए। तो इसको आप लिख सकते हैं जीरो पॉइंट नाइन और एट सिक्स है, तो ये किसके निकट है, नब्बे के। तो आप इसको क्या कर सकते हैं, डायरेक्ट नौ लिख सकते हैं, क्योंकि आगे हम जीरो दे या ना दे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, समझ गए। तो यही इसका क्या हुआ, माध्य हुआ। तो मुझे उम्मीद है कि यह वीडियो आपको जरूर समझ में आया होगा, और वीडियो समझ में आया तो वीडियो के लाइक और नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।